शिक्षार्थियों NIOS के स्टूडियो में आपका स्वागत है। आज हम उच्चतर माध्यमिक हिंदी पाठ्यक्रम के एक पाठ, संचार माध्यम और उनके प्रकार की चर्चा करेंगे। मीडिया शब्द का प्रयोग आजकल हर जगह आप सुनते पढ़ते होंगे। आप जानते हैं मीडिया शब्द का क्या अर्थ है। जब किसी सूचना, विचार, अनुभव आदि को लाखों करोड़ों लोगों तक पहुंचाना होता है तो हम अखबार, रेडियो, टेलीविज़न, इंटरनेट आदि का उपयोग करते हैं। इन्हें संचार माध्यम कहा जाता है। इसे ही मीडिया कहते हैं। आज हम इस पाठ के माध्यम से मीडिया अथवा संचार माध्यम के प्रकार और उनकी उपयोगिता के बारे में चर्चा करेंगे। इस चर्चा को सुनने के बाद आप संचार माध्यम का महत्व, उसके प्रकार, समाचार पत्रों की उपयोगिता और नए समाचार माध्यमों जैसे इंटरनेट, मोबाइल फ़ोन आदि की विशेषताएँ जान सकेंगे। शिक्षार्थियों, मानव सभ्यता के विकास के साथ ही मनुष्य किसी न किसी रूप में संचार करते रहा है। जब फ़ोन और इंटरनेट की सुविधा नहीं थी तो लोग चिट्ठी लिखकर एक दूसरे का हाल चाल समाचार आदि जानते थे। डाक व्यवस्था भी बहुत पुरानी नहीं है। इसका आरंभ आधुनिक काल में हुआ। इससे पहले संदेश लाने ले जाने का काम कुछ विशेष लोग किया करते थे, जिन्हें संवादिया कहा जाता था। राजा महाराजा अपने संदेश हरकारों द्वारा पैदल या घोड़ों से दूर दराज के क्षेत्रों में भेजते थे। पुरानी कहानियों में आपने सुना होगा कि कबूतर द्वारा संदेश भेजे जाते थे। समाज में जैसे जैसे संदेश पाने और संदेश भेजने की ललक बढ़ती गई, वैसे वैसे संचार माध्यमों का विकास और विस्तार होता गया। आज मनुष्य सिर्फ अपना हाल समाचार दूसरों तक पहुंचाने और दूसरों का स्वयं पाने तक सीमित नहीं है। वह देश विदेश के समाचार और तरह तरह की सूचनाएँ जानने के लिए भी इच्छुक हो गया है। वह दुनिया की राजनीति, खेल, शिक्षा, बाजार, विज्ञान के आविष्कार, मौसम, खेती किसानी आदि बहुत सारे क्षेत्रों की जानकारी पाना चाहता है। यदि अखबार, टेलीविज़न, रेडियो, इंटरनेट, मोबाइल आदि जैसे संचार माध्यम न हो तो क्या ये सूचनाएँ पहुंचाई जा सकती हैं? आइए जानते हैं कि संचार माध्यमों के उद्देश्य क्या हैं।
सामान्यतः संचार माध्यमों के तीन प्रमुख उद्देश्य माने जाते हैं: सूचना पहुंचाना, मनोरंजन और शिक्षा। यह माना जाता है कि संचार का मुख्य उद्देश्य सूचना पहुंचाना है, लेकिन मानव स्वभाव सिर्फ सूचनाओं से ही संतुष्ट होने वाला नहीं है। एक सीमा के बाद वह सूचनाओं से ऊब कर मनोरंजन चाहता है। इसी बात को ध्यान में रखकर रेडियो और टेलीविज़न पर मनोरंजन के कार्यक्रम प्रसारित किए जाते हैं, जिसे लाखों करोड़ों लोग देख सुनकर अपना मनोरंजन करते हैं। संचार माध्यम का तीसरा उद्देश्य लोगों को शिक्षित करना भी है। इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए भारत सरकार ने अंतरिक्ष में एजुसेट नामक उपग्रह स्थापित किया है। इसका मकसद दूरस्थ शिक्षा में शिक्षार्थियों को लाभ पहुंचाना है। आप जानते हैं कि आज मुद्रित सामग्री के अलावा रेडियो, टेलीविज़न, टेलीफोन के माध्यम से भी पाठ्यक्रम सहायक सामग्री और शिक्षा से संबंधित जानकारियाँ उपलब्ध कराई जाती हैं। आइए जानते हैं कि संचार माध्यम के प्रकार और उनकी उपयोगिता क्या है। आप अखबार पढ़ते हैं, रेडियो सुनते हैं और टेलीविज़न देखते हैं, लेकिन इनके अलावा भी कई ऐसे माध्यम हैं जिनके द्वारा सूचना भेजी और पाई जाती है। इनमें इंटरनेट सबसे नया और शक्तिशाली माध्यम है। सामान्यतः समाचार माध्यमों को तीन भागों में बांटा जा सकता है: मुद्रित माध्यम, श्रव्य माध्यम और दृश्य श्रव्य माध्यम। शिक्षार्थियों, मुद्रित संचार माध्यम कागज़ पर छपी हुई सामग्री होती है, जिसे उस भाषा का पढ़ा लिखा कोई व्यक्ति पढ़ सकता है। इसमें मुख्य रूप से अखबार और पत्रिकाएँ आती हैं। अखबारों में मुख्य रूप से समाचार प्रकाशित होते हैं। इनमें शिक्षा से लेकर खेती, खेल, बाजार, सिनेमा, स्वास्थ्य, फैशन, ज्योतिष, साहित्य, दुनिया के विभिन्न स्थानों, वहाँ के लोगों और उनके रहन सहन के बारे में जानकारियाँ आदि सब प्रकाशित होती हैं। इसके साथ ही देश दुनिया की राजनीति, आर्थिक और सामाजिक हलचलों के विश्लेषण तो प्रकाशित होते ही हैं। अखबार रोज़ प्रकाशित होते हैं, इसलिए इसमें रोज़ की विभिन्न क्षेत्रों की ताज़ा खबरें प्रमुखता से प्रकाशित होती हैं। दुनिया भर में हर क्षेत्र में हर पल कोई ना कोई घटना घटती रहती है और उनकी जानकारी हर कोई पाना चाहता है। इसलिए हर अखबार अपने अपने तरीके से खबरों के लिए अलग अलग पन्ने निर्धारित करता है।
अखबार के पहले पन्ने पर आमतौर पर देश दुनिया की सबसे महत्वपूर्ण खबरें प्रकाशित होती हैं। हर अखबार अपने आकार के मुताबिक अलग-अलग क्षेत्र की खबरों के लिए पन्नों की संख्या अलग-अलग निर्धारित करता है। किसी अखबार में स्थानीय खबरों के लिए दो पन्ने होते हैं तो किसी में इससे अधिक। कुछ अखबार राज्यवार खबरें प्रकाशित करते हैं। इसके अलावा सप्ताह के अलग-अलग दिन अलग-अलग विषयों पर विशेष परिशिष्ट देने का भी प्रचलन है। अखबार में खबरों को क्षेत्रवार प्रकाशित करने और उनके लिए अलग-अलग पन्ने निर्धारित करने के पीछे पाठकों की सुविधा का ध्यान रखा जाता है। मान लीजिए आप रोज़ अखबार पढ़ते हैं, ऐसे में अगर आपको पता है कि इस तरह की खबरें जो अखबार आप पढ़ते हैं उसमें किस पन्ने पर प्रकाशित है, तो बजाय पूरा अखबार देखने के आप सीधे उस पृष्ठ पर जाकर वह खबरें पढ़ सकते हैं। आइए जानते हैं कि खबरों की उपयोगिता क्या है, अखबार की उपयोगिता क्या है। शिक्षार्थियों, अखबार लोकतंत्र का चौथा खंभा कहा जाता है। लोकतंत्र के तीन खंभे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका जब सुचारू रूप से कार्य नहीं करते हैं तो अखबार अपनी जिम्मेदारी इन्हें याद दिलाते हैं, इनकी गड़बड़ियों को उजागर करते हैं और लोगों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक बनाते हैं और इस तरह लोकतंत्र की रक्षा करते हैं। आप अक्सर सुनते होंगे कि अखबार में खबरें प्रकाशित होने के बाद कई सामाजिक मुद्दों पर सरकार या न्यायपालिका का ध्यान गया है और उसने तुरंत उस पर कार्रवाई की। इस तरह अखबार लोगों को खबरदार करता है। संविधान में अखबार को आज़ादी दी गई है। सरकार उसकी आज़ादी को बाधित करने की कोशिश नहीं कर सकती। आपने कभी सोचा है कि प्रेस नहीं होता तो क्या सचमुच लोकतंत्र की रक्षा हो पाती? अखबार केवल सरकारी फैसलों, योजनाओं, नीतियों या कामकाज के तरीकों की तरफ ही लोगों का ध्यान आकर्षित नहीं करता, बल्कि समाज के दूसरे विभिन्न मुद्दों पर भी लोगों को जागरूक बनाता है।
इसके अलावा अखबार लोगों को अपने विचार रखने का एक खुला मंच भी प्रदान करता है। आपके आसपास कोई समस्या नज़र आती है तो आप अखबार के ज़रिए उसे लोगों के सामने ला सकते हैं। किसी मुद्दे पर आप सहमत या असहमत हैं तो लेख लिखकर या पत्र लिखकर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त कर सकते हैं और अपनी बात सरकार तक पहुँचा सकते हैं। शिक्षार्थियों, अखबार की तरह पत्रिकाएँ भी मुद्रित माध्यम है। पत्रिकाओं का प्रकाशन सावधिक होता है, अर्थात उसके लिए समय निर्धारित किए जाते हैं। इसका प्रकाशन रोज नहीं किया जाता। ये साप्ताहिक, पाक्षिक, मासिक, द्विमासिक, त्रैमासिक, छमाही या वार्षिक आधार पर प्रकाशित होती हैं। इनमें ताज़ा घटनाक्रम का प्रकाशन संभव नहीं होता। इसमें सूचनाएँ देर से पहुँचती हैं, लेकिन सावधिक होने का लाभ यह होता है कि इनमें सूचनाओं के विस्तार से प्रकाशन तथा विवेचन की सुविधा होती है। शिक्षार्थियों, आइए जानते हैं कि श्रव्य माध्यम क्या है। श्रव्य माध्यम के जरिए जिन सूचनाओं का प्रसारण किया जाता है उन्हें सिर्फ सुना जा सकता है। रेडियो एक श्रव्य माध्यम है। रेडियो में भी समाचार, विज्ञापन, सूचनाओं आदि का प्रसारण किया जाता है, मगर इनकी विशेषता यह है कि इनका लाभ कम पढ़े लिखे और अनपढ़ व्यक्ति भी उठा सकते हैं। दूसरे, इसमें रोज़ पैसे खर्च नहीं करने पड़ते। एक बार रेडियो सेट खरीद लेने के बाद लंबे समय तक इसके माध्यम से सूचनाएँ प्राप्त की जा सकती हैं। इसे खेत, फैक्ट्री आदि कहीं भी उठाकर ले जाया जा सकता है और कहीं भी सुना जा सकता है। रेडियो पर आजकल एफएम चैनल ज्ञानवाणी के जरिए विद्यार्थियों के लिए पाठ्यक्रम पर आधारित कार्यक्रम भी प्रसारित होते हैं। इससे किसी कारण कक्षा में न आ पाने वाले विद्यार्थी लाभ उठा सकते हैं। रेडियो के कार्यक्रम प्रसारण की समय सीमा में बंधे होने के कारण इसमें विस्तार की गुंजाइश नहीं होती है। इसमें विशेष रूप से प्रमुख समाचार ही प्रसारित होते हैं, जबकि अखबार में स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय खबरों के लिए भी काफ़ी स्थान होता है।
अखबार में खबर के साथ चित्र भी प्रकाशित किए जा सकते हैं। रेडियो में यह संभव नहीं है। रेडियो पर प्रसारित समाचार छूट जाते हैं तो उसे दोबारा सुनने के लिए अगले प्रसारण का इंतज़ार करना पड़ता है। रेडियो के कार्यक्रमों के लिए समय निर्धारित होते हैं, इसलिए उसी समय पर उसे सुना जा सकता है। रेडियो के अलावा रिकॉर्डर से भी रिकॉर्ड की गई सूचनाओं आदि को जब मर्ज़ी तब सुना जा सकता है। यह माध्यम विद्यार्थियों के लिए बहुत उपयोगी है। दूर शिक्षा प्रणाली के ज़रिए शिक्षा प्रदान करने वाले संस्थान ऑडियो कैसेट देते हैं, जिसमें पाठ्यक्रम के अलावा सहायक सामग्री भी उपलब्ध होती है। इसका उपयोग राजनीतिक पार्टियाँ, कंपनियाँ और कई सरकारी संस्थान सूचना के प्रसारण के लिए करती हैं। शिक्षार्थियों, आइए अब दृश्य श्रव्य माध्यम के बारे में जानें। इस माध्यम से न सिर्फ़ कार्यक्रम को सुना जा सकता है, बल्कि घटनाओं के चित्र भी देखे जा सकते हैं और इनसे संबंधित प्रमुख सूचनाओं को पढ़ा भी जा सकता है। टेलीविज़न दृश्य श्रव्य माध्यम है। इस पर प्रसारित कार्यक्रम, समाचार, सूचना ज़्यादा रोचक इसलिए लगती हैं कि इनमें श्रव्य के साथ साथ दृश्य भी उपस्थित होते हैं। कई बार जिन बातों को आप पढ़ और सुनकर नहीं समझ पाते हैं, उन्हें देखकर आप आसानी से समझ लेते हैं और वह आपको लंबे समय तक याद भी रह जाती है। टेलीविज़न पर ऐसा ही होता है। इसमें समाचारों को बोलकर तो प्रसारित किया ही जाता है, उससे संबंधित चित्रों को दिखाकर और जहाँ ज़रूरी है वहाँ लिखित रूप में भी उसे प्रस्तुत कर अधिक प्रभाव पैदा किया जा सकता है। इस पर प्रसारित होने वाले पाठ्यक्रम विषयक कार्यक्रम भी रोचक और प्रभावशाली रूप में तैयार किए जा सकते हैं। इसमें चित्रों को भी प्रकाशित करने की क्षमता के कारण सूचना और समाचारों की विश्वसनीयता और प्रामाणिकता बढ़ जाती है। सूचनाएँ प्राप्त की जा सकती हैं। इसके कारण इसके दर्शक की संख्या दूसरे समाचार माध्यमों की तुलना में आज तेज़ी से बढ़ रही है। टेलीविज़न के ज्ञान दर्शन चैनल द्वारा पाठ्य सामग्री का प्रसारण भी विद्यार्थियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण और उपयोगी है। इस पर प्रसारित होने वाले कार्यक्रमों का समय निर्धारित होता है, इसलिए अगर उस समय उसे देखने से चूक जाए कोई तो उसका लाभ नहीं उठा सकता। शिक्षार्थियों, नए संचार माध्यम के रूप में मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट बहुत उपयोगी और महत्वपूर्ण है।
मोबाइल आकार में छोटा होने के कारण इसे रखना और कहीं भी ले जाना आसान है। इसका उपयोग दुनिया के किसी कोने से किसी कोने तक बातचीत करने, संदेश भेजने, गाना सुनने, फ़ोटो खींचने, दृश्य रिकॉर्ड करने, आवाज़ रिकॉर्ड करने, फ़िल्म देखने, इंटरनेट से सूचनाएँ प्राप्त करने, किसी तरह की श्रव्य और दृश्य श्रव्य सामग्री दूसरे जगह भेजने, समाचार पढ़ने, सुनने, छोटी फ़िल्म बनाने आदि तमाम कामों के लिए किया जा सकता है। मोबाइल के कारण अब दुनिया आपकी मुट्ठी में है। इस युग का यह सबसे महत्वपूर्ण आविष्कार है। कंप्यूटर के बारे में आज सब लोग जानते हैं। यह एक ऐसा उपकरण है जिसके कारण संचार के क्षेत्र में क्रांति आ गई है। इस पर अखबारों, रेडियो, टेलीविज़न के लिए समाचार लिखे जा सकते हैं, संपादित किए जा सकते हैं और प्रकाशित, प्रसारित भी किए जा सकते हैं। इसके ज़रिए अब अखबार बहुत कम समय में तैयार किए जा सकते हैं। इसकी मदद से अखबार के पन्ने आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजे जा सकते हैं। कंप्यूटर की मदद से अब रंगीन अखबार का प्रकाशन भी काफ़ी आसान और सस्ता हो गया है। इसकी मदद से दुनिया के किसी कोने में बैठा संवाददाता समाचारों का संकलन, संपादन कर अखबार के मुख्य कार्यालय या टेलीविज़न के प्रसारण केंद्रों पर इंटरनेट के ज़रिए भेज सकता है। पहले ये संभव नहीं था। फ़िल्म निर्माण में भी कंप्यूटर के आने से बहुत आसानी हो गई है, खासकर उसके संपादन में। शिक्षार्थियों, आइए अब इंटरनेट के बारे में जानते हैं। इंटरनेट का अर्थ है कंप्यूटर का जाल। यह जाल स्थानीय स्तरों पर भी तैयार किया जा सकता है और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी। जब कई कंप्यूटरों को सर्वर से जोड़ दिया जाता है तो वे एक एक जैसे वातावरण में काम करने लगते हैं। इसी तरह जब इन्हें उपग्रह से जोड़ दिया जाता है तो दुनिया भर में कंप्यूटरों का एक जाल तैयार हो जाता है। इंटरनेट सर्वर से जुड़े कंप्यूटरों के से कई मायने में भिन्न होता है। इंटरनेट में कार्यक्रम तैयार कर लिखित या चित्र रूप में टेलीविज़न की तरह प्रसारित किए जा सकते हैं। इंटरनेट पर साइट लॉग ऑन कर मनचाही सूचनाएँ इकट्ठी कर सकते हैं। यह एक प्रकार की समृद्ध लाइब्रेरी है। यह मुद्रित और दृश्य श्रव्य माध्यमों का मिला जुला रूप है। यह न केवल जानकारियाँ इकट्ठी करने का साधन है, बल्कि इससे संदेश आदि भी पलक झपकते एक देश से दूसरे देश को भेजे जा सकते हैं। इसके ज़रिए बात की जा सकती है, चित्र प्राप्त किए जा सकते हैं, अनुसंधान किए जा सकते हैं और दुनिया भर में उसका प्रसार किया जा सकता है। अब इसके ज़रिए घर बैठे ख़रीदारी भी की जा सकती है, नए नए मित्र बन सकते हैं। इस तरह यह त्वरित और बहुउपयोगी संचार माध्यम के रूप में विकसित हुआ है। आपके राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान की भी एक साइट है, जिसका पता आपकी पाठ्यपुस्तक के पीछे दिया गया है। आप इसका उपयोग कर बहुत सी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इंटरनेट के उपयोग में एक सुविधा यह होती है कि रेडियो, टेलीविज़न और पत्र पत्रिकाओं की तरह इसके उपयोग के लिए निश्चित समय सीमा का ध्यान रखना ज़रूरी नहीं होता है। इसे जब मर्ज़ी खोलकर उपयोग किया जा सकता है। बेशक यह दूसरे समाचार माध्यमों से थोड़ा महँगा होता है और इसके उपयोग के लिए कंप्यूटर या फ़ोन और इंटरनेट कनेक्शन की ज़रूरत होती है। तो शिक्षार्थियों, आपने संचार माध्यम और उसके प्रकार के बारे में अभी चर्चा सुनी। ध्यान से आप इसे पुनः सुन सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।